हाय बच्चों, हेलो एवरीवन। जैसे कि आपको पता है Counselling के सारे अपडेट्स मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे Gujarat सरकार की तरफ से पहला नोटिफिकेशन यहाँ पे आ चुका है बच्चों। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि list of documents required for admission process of ACPUMGEC, ये काफी बड़ी फुल फॉर्म है, ठीक है, यस। तो यहाँ पे कौन कौन से लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है जो आपको चाहिए before you register for any course. तो ये जो है NEET based admission process in under graduate courses for academic year 2024 से 2025 का पूरा फॉर्मेट है। तो जितने भी बच्चे वो अपने अपने स्टेट Counselling के लिए ये सारी चीजों को तैयार रखें, जिससे कि लास्ट मिनट में आपको हैसल ना करना पड़े, क्योंकि बहुत जल्दी रजिस्ट्रेशन भी शुरू होने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो आइए इसको देखते हैं। अम, हम्म, आ, एक सेकंड बच्चों, ये थोड़ा सा चलाना मुझे कम सा आता है, ये पीडीएफ के फॉर्म में मैंने ले तो लिया। ओके, पॉइंटर कहाँ है भाई इसका लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स दिखाने के लिए? This happens with ma'am always. चले आइए भाई। हम्म, तो यहाँ पे अगर देखेंगे बच्चों लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, तो यहाँ पे आप देखिए बच्चों लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, नेम ऑफ डॉक्यूमेंट्स। तो नेम ऑफ डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले देखिए list of acceptable documents any one, इसमें एनी वन, तो school leaving certificate, transfer certificate, certificate must contain place of birth and also required for caste verification, ठीक है। बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, इंडियन पासपोर्ट, ठीक है, if birth place not mention in school leaving certificate, तो अगर आपका बर्थ प्लेस मेंशन है तो इस केस में आपको पासपोर्ट चाहिए होगा, ठीक है। फिर आते हैं next proof of birth place. अच्छा ये तो खैर पूरा इन्होंने अपनी लैंग्वेज में, नेटिव लैंग्वेज में भी लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अबे यार, यस, चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे बच्चों। Now proof of birth certificate. Now coming to proof of birth certificate में ये तो हमने देख लिया। Now for candidates born outside Gujarat, जैसे कि बहुत सारे बच्चे जो ओपन यूनिवर्सिटीज में पार्टिसिपेट करते हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में पार्टिसिपेट करते हैं, तो वो कुछ और स्टेट्स के भी हो सकते हैं। तो उस केस में बच्चों आपको चाहिए domicile certificate issued by the authority empowered by the government of Gujarat, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए आपको जो Gujarat सरकार की तरफ से होना चाहिए। आप कहीं और रहते हैं बट आप वहां पे शायद जॉब के पर्पज से आए, कुछ भी आए हो, ठीक है बच्चों। फिर आते हैं नेक्स्ट पे, आ जाओ। नेक्स्ट हमारा है जो हमें चीज इसमें चाहिए, एससी के लिए कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए जो आपको अपना तैयार करके रखना है, ठीक है। एसटी का सर्टिफिकेट आपको तैयार करके रखना है, Gujarat सरकार की तरफ से होना चाहिए। सोशली या एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस अगर ऐसा कोई है, अलग अलग जगह पे अलग अलग कोटा होते हैं, ठीक है, वहां की अलग अलग चीजें होती है, तो वो आपको अपना तैयार करके रखना है सर्टिफिकेट। फिर आते हैं Economically weaker section EWS का सर्टिफिकेट तैयार करके रखना, इनका कार्ड बनता है, ठीक है। For person with disability PWD का सर्टिफिकेट तैयार करके रखें। For local candidates of Ahmedabad, now the certificate of local candidate from the dean of Shrimati NHL Municipal Medical College Ahmedabad, ठीक है। फिर आते हैं नेक्स्ट पे बच्चों, for local candidates of Surat. अब जगह जगह के हिसाब से भी है जो आपको इशू करवाने हैं अपने, ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप बाहर से ओवरसीज से और वहां के सिटीजन है तब आपको ओसीआई कार्ड की जरूरत होगी, ठीक है। Sons and daughters of defence, अगर आप डिफेंस के थ्रू लेना चाहते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ फिजिकल फिटनेस हो गया, ठीक है। आईएएस, आईपीएस, आईआरएस के आप बच्चे हैं तब आपको वो चाहिए सर्टिफिकेट। काफी सारे देख सकते हैं आप, डिफरेंट डिफरेंट कोटाज है जो आपको काफी अच्छे से हेल्प कर सकते हैं। Students who pass twelfth from Vidyalaya outside Gujarat state, उनका अलग है, देखिए दमन एंड दीव वालों का अलग है। तो बहुत सारी चीजें बच्चों जो आपको हेल्प करती है Counselling के प्रोसेस में, जो आपको पता भी नहीं होता। टेंथ एंड ट्वेल्थ पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए Gujarat से, ठीक है। फिर आइए next, as per the NEET MBBS के लिए एनएमसी, एमसीसी, एनटीए, ठीक है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास होना चाहिए। बीडीएस के लिए डीसीआई, एमसीसी, एनटीए का चल जाएगा। एंड बीएमएस, बीएचएमएस के लिए एनसीआईएसएम, एनसीएच और इनके अकॉर्डिंग जो भी मार्क्स हैं वही अप्रूव किए जाएंगे, जो क्वालिफाइंग मार्क्स ये बॉडीज बताएंगी। तो ये तैयार कर लीजिए Gujarat स्टूडेंट्स। अब इसी वीडियो में एक और मैं चीज बता दूं कि even for Tamil Nadu students admission के जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है वो आपके आ चुके हैं पूरी लिस्ट। इन्होंने बहुत सिंपल सी लिस्ट बनाई है कि भाई आपको NEET यूजी का एडमिट कार्ड, स्कोर कार्ड चाहिए, क्लास टेंथ की मार्कशीट चाहिए बोथ साइड्स, क्लास इलेवेंथ की बोथ साइड सर्टिफिकेट चाहिए, एचएससी मार्कशीट चाहिए और एनी अदर एग्जामिनेशन सीबीएसई की भी चल जाएगी। ट्रांसफर सर्टिफिकेट चाहिए, certificate for proof of study from six to twelfth चाहिए, ठीक है, कम्युनिटी सर्टिफिकेट चाहिए, नेटिविटी सर्टिफिकेट चाहिए, documents of parents need to upload for the candidate who claim the native as Tamil Nadu, यानी कि आपका डोमिसाइल चाहिए, ठीक है। उसके बाद bonafide certificate from chief educational officer चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट ऑफ पेरेंट चाहिए, eligibility criteria for Tamil Nadu MGR के लिए अलग है तो वो आपको फुलफिल करना पड़ेगा, court, court orders, additional support documents देने पड़ेंगे। For candidates claiming, claiming management quota, linguistic, Christian minority के लिए अलग है, वो आपको देने होंगे। Then we are for candidates claiming management quota, NRI seats, ये सारे डॉक्यूमेंट्स एनआरआई को चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं before the registration of counselling start state quota की। तो ये सब आप इकट्ठे कर लीजिए, ये बहुत बड़ा प्रोसेस होता है बच्चों, ठीक है। एंड जो बच्चे नेक्स्ट ईयर के जो हमारे साथ प्रिपेयर कर रहे हैं, भाई मैं आपको एक चीज बता दूं कि बहुत ही अमेजिंग बैच हमारा है और अभी इकतीस जुलाई तक तगड़ी स्कॉलरशिप भी मिल रही है बच्चों को।
40% ऑफ है, जीएनटी टीम के साथ आप प्रिपेयर कर सकते हैं, जीएनटी 55 कोड लगा सकते हैं, इसमें पूरा बैच में पढ़ाया जाता है। बुक सेट्स आपके घर में भी डिलीवर होती है अगर आप महापैक ले रहे हैं विद बुक्स वाला, ठीक है। डीपीपीज आपको मिलती हैं वीडियो सॉल्यूशन के साथ, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज है, क्रैश कोर्स है, रिवीजन बैच है। अगर आप सच में चाहते हैं एक ड्रीम मेडिकल कॉलेज को लेना तो बेटा प्रैक्टिस और पढ़ाई दोनों उतनी ही जरूरी होती है, ठीक है। और मैं एक चीज और बता दूं, अगर आप प्रैक्टिस के लिए फोकस्ड है तो एक चीज है जो हर बच्चे को चाहिए, चाहे वो ऑनलाइन पढ़ता हो, ऑफलाइन पढ़ता हो, कहीं से भी पढ़ता हो या सेल्फ स्टडी करता हो, वो है प्रैक्टिस। तो 62 टेस्ट, साढ़े बारह हजार क्वेश्चंस आपको मिलते हैं एनबीटीएस में, which is amalgamation of offline and online, ठीक है बच्चों। लिंक मैंने सबके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, कमेंट सेक्शन में दे दिया। आज ही जाके अपनी इस एनबीटीएस को बुक कर लीजिए, क्योंकि it is going to be super super test series for you all, ठीक है। और जितने भी अपडेट्स होंगे Counselling से रिलेटेड वो मैं आपको देती रहूंगी, just stay tuned with us, ठीक है।